सिरियल गुम है किसी की प्यार में की कहानी में लगता ट्विस्ट अन टरंस आ रहे हैं और इसी कारण से ये सिरियल लगों का पसंदीदा शो बन गया है वह टी आरपी के मामले में भी ये नमबर वन शो अनूपमा से थोड़ा ही पीछे चल रहा है वह अगर शो के करण ट्रेक की बात करें तो कहानी में विनायक और सवी के माता पिता को लेकर सस्पेंस बना हुआ है और कहानी एक बार फिर से काफी रोमैंचक और धमाकेदार मोड पर आखड़ी हुई है जिया विराट और पाखी के लाख चाहने के बाद भी विनायक के सामने उसका सच आही गया है विनायक की अजान चुका है कि वो विराट और पाखी का बेटा नहीं है जिया शो में ये दिखाया गया कि विनायक अपने पिता से काफी नाराज है विनायक खुद को अपने कमरे में बंद भी कर लेता है तो हैं दुसरी तरफ विराट सई को फोन कर उसे काफी जलील करता है और सई ना चाहते हुए भी चोहान हाउस जाती है इसके बाद सई के आने से चोहान हाउस में काफी ड्रामा होता है वहीं आपको बता देगी शो में आगे और भी ट्विस्ट और टरंस आने वाले है यहां अपकामिंग एपिसोड में सई पाखे की जहां सारी बाते सुनती है तो हैं सई विनायक से भी बात करने की कोशिश करती है सही विनायक को ये समझाने के कोशिश करती है कि पाकी और विराट ही उसके माता पिता है और सही कि ये सारी बाते विनायक काफी शांती से सुनता है तो ही विराट और पाकी विनायक को अपने गले लगाते है जबकि दूसरी तरफ विनायक सवी से बात करता है सवी कहती है कि वो भी अपने पिता को तलाश करना चाहती है और इसके बाद सवी और विराट अपने माता पिता की तलाश में घर से बाहर निकल जाते हैं लेकिन रास्ते में ही कुछ गुंडे विनायक और सवी को किटनैप कर लेते हैं जी हाँ, और फिर सवी के गायब होते ही, काफी बखेडा होता है, सवी के गायब होने के बाद सई काफी बौकला और घबरा जाती है, तो ही दशहरे के दिन सई विराट को एक सच बता देती है, सई बताती है कि सवी विराट की ही बेटी है, और ये बात सुन विराट के होश उ सुवेटन वाच फर अपकमिंग ट्विस्टन तर्म्स गुम है किसी के प्यार में